Hey guys, welcome back to the Madrid Pundits, a channel for the Madridistas, by the Madridistas and of the Madridistas. अगर आप इस चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करना एंड इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। मेंबरशिप के perks जरा पढ़ लो और फटाफट से मेंबरशिप भी ले लो, आपके बहुत सारे फायदे होंगे। एंड हमारे Instagram और Twitter अकाउंट्स को भी फॉलो करो, उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। तो दोस्तों अगर आपको याद हो, कुछ दिन पहले मैंने हिंट किया था कि एक camavinga tchouameni का DOUBLE PIVOT हमको बहुत हेल्प करेगा। After studying a lot, after researching a lot, ये वो फाइनली मैं एक वीडियो आपके लिए बना के लेकर आ रहा हूँ of how camavinga tchouameni double pivot will help Real Madrid. तो दोस्तों पहली बात तो हमें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि हम एक ट्रांजिशन फेज में हैं। Real Madrid is going through a period of transition and it is imperative कि मैनेजमेंट कंसिडर करे ऐसे such opportunities of playing young midfielders या फिर young players in the team, specially जो प्लेयर्स जो बहुत ही ज़्यादा you know talented हैं, जनरेशनल टैलेंट्स नहीं कहूँगा, लेकिन उस लेवल में उस फिगर में आते हैं camavinga और tchouameni. So I think these two can take the team to the next level, जो अभी हमें हेल्प करेगा आगे जाके इन द फ्यूचर। सो इसलिए मैं कहता हूँ कि camavinga tchouameni की DOUBLE PIVOT हमको बहुत हेल्प करेगी, कंसिडरिंग द फैक्ट कि ये मैड्रिड को एक 4-2-3-1 में ही खेलना है आगे जाके, जहां पर जो वो 2 होती है वो camavinga की होगी और tchouameni की होगी। सबसे पहली बात, प्लेयर्स को ट्रांजिशन करके स्टार्टिंग 11 में लाना कोई आसान काम नहीं होता है। हमें सबको मालूम है that Kroos, Casemiro, Modric pillar थे real Madrid के, जो त्रिमूर्ति बर्म्यूडा ट्रायंगल जिनको कहा गया था, वो उनको रिप्लेस करना आसान काम बिल्कुल भी नहीं है। And it was a very big surprise कि कैसेमीरो हमको छोड़ के चले गए थे, but it started a much needed and a you know timely overhaul जो हमें मिडफील्ड में भी चाहिए था आगे जाके, बिकॉज हमने हमारी डिफेंस को स्विच कर लिया from Sergio Ramos, Raphael Varane, Marcelo and Dani Carvajal to David Alaba, Eder Militao and Ferland Mendy, या फिर जो भी हो रूडिगर, जिनकी भी आपको बात करनी हो। हमने हमारे अटैक में भी काफी सारे चेंजेस करे with Ronaldo and Gareth Bale being out of the lineup and adding Vinicius, Rodrygo and Valverde into the lineup. तो हमने काफी सारे चेंजेस करे हैं, लेकिन हमने हमारी मिडफील्ड को बिल्कुल भी शिफ्ट नहीं किया, बिल्कुल भी चेंज नहीं किया। But Casemiro's departure hinted towards the midfield overall overhaul जो कि मच मच एक्सपेक्टेड था in the upcoming years, because Kroos and Modric are nearing towards the end of their careers, but still Real Madrid अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया है। अगर उन्होंने उतना टाइम नहीं लगाया है इन द सेंस कि Kroos और Modric को देख के भी काफी कुछ सीख पा रहे हैं हमारे young players like Camavinga, like Valverde, like Tchouameni, इनको देख के भी काफी कुछ सीख पाते हैं। एंड real Madrid ने वेट नहीं करा कि कब ये रिटायर होंगे उसके बाद हम साइनिंग्स करेंगे। काफी सारी क्लब्स ये मिस्टेक कर जाती है एंड यही डिफरेंस होता है between top top clubs, top mentality वाले clubs to some normal clubs. वो उनके प्लेयर के रिटायरमेंट का वेट करते हैं, उनके प्लेयर का डाउनफॉल का वेट करते हैं, जब उसका you know level थोड़ा सा ड्रॉप होने लगता है तब जाके वो सोचते हैं of buying a player at that position. तो real Madrid ने ये मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करी with getting Camavinga for just 30 million, जो कि बिल्कुल स्टील वाली डील है, और फेडरिको वालवर्डे को 5 मिलियन से लेकर आए थे यूरुग्वे से, जो कि एक स्टील वाली डील और है। अब जहां तक सवाल उठता है मिडफील्ड का, पहली बात तो एक बैलेंस मिडफील्ड क्रिएट करना आसान काम नहीं है। आपको you know आपके रिक्रूटमेंट को बहुत अच्छे तरीके से फंक्शन करना पड़ेगा ताकि आप एक प्रॉपर बैलेंस मिडफील्ड बनाओ। एंड Kroos, Casemiro, Modric इसलिए इतने सक्सेसफुल थे बिकॉज वो सारे एक दूसरे के एट्रीब्यूट्स को कॉम्प्लीमेंट कर लेते थे बहुत ईजी से। क्या eduardo camavinga, Federico Valverde और aurelien tchouameni, जो हमारी 4-3-3 में या 4-2-3-1 जैसा भी होना चाहिए वैसी मिडफील्ड जो बनने वाली है, क्या ये एक दूसरे को कंट्रीब्यूट करते हैं, क्या एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं? द आंसर इज येस, ये करते हैं। लेकिन क्या ये अब तक कर पाए हैं साथ में मिलके? नहीं, नहीं कर पाए हैं। बिकॉज अगर आप स्टेटिस्टिक्स देखो, real madrid ये सीजन Kroos और Modric के साथ ज्यादा गेम्स जीतती है compare to other midfields like Ceballos, Tchouameni, Valverde and Camavinga. तो अब तक इन प्लेयर्स की अभी भी अहमियत बहुत ज्यादा है इस टीम में एंड वो इतनी ईजिली जाने नहीं वाली है। So your young players have to grow more into the team and grow more into the game. तो Eduardo Camavinga, Valverde, Tchouameni is your future, it is kind of your present also. लेकिन यू नो एक प्रॉपर रिक्रूटमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से एम्फेसाइज देना पड़ेगा on these players attributes and forming a proper balance conjunction. Madrid की दो तीन बहुत बड़ी वीकनेसेस हैं जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से निकलकर उभर कर आती हैं। पहला, मैड्रिड की जो प्रेसिंग स्ट्रक्चर है काफी डिसजॉइंटेड लगता है, और दूसरा, मैड्रिड के जो अटैकिंग पैटर्न्स होते हैं इन द फाइनल थर्ड वो बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल होते हैं। तो ये real madrid की बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है। I know Camavinga और tchouameni का उससे कुछ दूर दूर तक लेना देना नहीं है, लेकिन जो प्रेसिंग स्ट्रक्चर है ना जो मैड्रिड का बहुत डिसजॉइंटेड लगता है, उसको कहीं ना कहीं ठीक कर पाएंगे camavinga और tchouameni की DOUBLE PIVOT। कैसे कर पाएगी आगे जाके मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। Kroos Modric Real Madrid के सक्सेस के लिए काफी इंस्ट्रूमेंटल रहे हैं। They are magical players, magical midfielders, जितना भी आप बोल लो मैं बिल्कुल भी डिनाई नहीं करूंगा। बट एक स्पेकुलेशन है जो कि काफी ज्यादा ग्रो करती है in the recent months where you know Kroos and Modric have to face younger opposition, in the sense कि आप वो विलारियल वाले गेम्स को भी कंसिडर कर लो जहां पर Villarreal did the double over Real Madrid this season, या फिर आप बार्सिलोना वाले गेम्स को भी कंसिडर कर लो जहां पर Barca are a much younger opposition compare to Real Madrid team या फिर मैड्रिड मिडफील्ड। तो वहां पर हमने क्लियरली ये काफी बार नोटिस करा है दैट यू नो दोनों कभी कभार एट टाइम स्ट्रगल कर जाते हैं। हाँ, हमने चेल्सी के अगेंस्ट रिजल्ट निकाला, हमने बार्सा के सामने भी रिजल्ट इवेंचुअली निकाल लिया था, हमने लिवरपूल को भी हराया, दैट इज ट्रू। लेकिन उनमें से आपको ये भी कंसिडर करना पड़ेगा कि दो टीम्स उनमें से बहुत स्ट्रगल कर रही थी। चलिए अब मैं बात करता हूँ प्रॉपर वो DOUBLE PIVOT के लिए। पहली बात तो यू नो एक पॉसिबल ऑल्टरनेटिव जो Kroos Modric का होगा वो है camavinga tchouameni का DOUBLE PIVOT। बिकॉज पहली बात जो ये डिफेंसिव कवरेज प्रोवाइड करेंगे और टेक्निकल सुपीरियोरिटी प्रोवाइड करेंगे, that will help our full backs a lot. हमें मालूम है कि real madrid के फुल बैक्स की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, but it will help them. जो हम आप कोई भी टीम को देख लो जो फोर टू थ्री वन खिलाती है, उनके फुल बैक्स आगे जाके पुश करते हैं उनके वाइड मिडफील्डर्स के साथ, जहां पर वो ओवरलोड बनाने में बहुत हेल्प होता है। एंड क्योंकि ओवरलोड्स बन पाते हैं तो लो ब्लॉक्स को बीट करना थोड़ा सा आसान हो जाता है, उतना टफ नहीं होता। अब इनके सामने खेलेगा कौन? नंबर टेन पोजीशन किसकी होगी? वो होगी रोड्रिगो की। Rodrygo is killing it at number ten. आप रोड्रिगो का बारसा वाला गेम देख लो, रियल वालाडोलिड के अगेंस्ट भी उसने काफी अच्छा परफॉर्म करा है, एंड इनफैक्ट चेल्सी वाले गेम में भी रोड्रिगो काफी अच्छे लग रहे थे। एंड विनीशियस एंड बेंजेमा बहुत अच्छे से ऑपरेट कर पाते हैं टाइट स्पेसेस। eduardo camavinga का ये ब्रेकआउट सीजन रहा है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। He has deputised his unique profile at different positions. वो लेफ्ट बैक पे भी काफी अच्छा खेला है, सीडीएम पे भी काफी अच्छा खेला है और नंबर एट सीएम पे भी वो काफी अच्छा खेला है। So he has showcased his unique profile. काफी वर्सेटाइल प्लेयर है eduardo camavinga।
अभी इसकी कुछ स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस के बारे में पहली बात करते हैं। स्ट्रेंथ्स में camavinga की मेजॉरिटी स्ट्रेंथ ये है that he can play through the pressure. अगर आप उसको प्रेस करोगे वो इतनी जल्दी बीट नहीं हो पाएगा। एंड उसकी जो पासिंग रेंज है to combine with all his teammates, that is also very unique and it is very good. कहीं ना कहीं मैं उसकी पासिंग रेंज को कहीं ना कहीं modric की पासिंग से कंपेयर कर सकता हूँ यहाँ पर। And apart from that you know ये जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं they allow him to sit deeper, यानी कि वो डिफेंसिव माइंडेड पोजीशंस जो लेफ्ट बैक पे वजह से वो कवर करता है, और ऑफेंसिव माइंडेड पोजीशंस जो वो नंबर 8 से बॉल कैरी करके आगे लेके जाता है, ये सारी चीजें ना उसको बहुत हेल्प करती हैं। लेकिन एक या दो की वीकनेसेस जो eduardo camavinga अभी भी फेस करते हैं, जिन पे अगर वो वर्कआउट कर लेते हैं तो he will be completely like Luka Modric, complete midfielder package बन जाएंगे वो। That is first the weaker foot. वहां पर camavinga को काफी काम करने की जरूरत है। I don't, I have never seen Camavinga use his right foot at all. वो सिर्फ अपनी लेफ्ट फुट से खेलता है, ठीक है, मजाक भी नहीं कर रहा तुमसे। तो एक camavinga की एक बहुत बड़ी वीकनेस है। दूसरी वीकनेस उसकी ये है that the ability to recycle the ball, the ability to recycle possession, वो camavinga की एक बहुत बड़ी वीकनेस है जो एट टाइम्स उसको मात दे, दे देती है। तो एंचेलोटी को उस पर काम करने की बहुत सख्त ज़रूरत है। camavinga एक ऐसा प्लेयर है जो डीपर पोजीशंस पे भी बहुत अच्छे से खेल सकता है। You know he can play between the lines, he can keep the control high up the pitch. तो वो सारी उसकी काफ़ी अच्छी एट्रीब्यूट्स हैं जो एक DOUBLE PIVOT में बहुत हेल्प करती हैं। लेकिन डिस्पाइट द फैक्ट कि camavinga का ये ब्रेकआउट सीजन रहा है, एक बहुत बड़ी चीज़ ये भी रही है कि वो इतना कंटिन्यूस गेम्स नहीं खेला है। There has been a lack of continuity post World Cup. Yes, in the last few weeks उसने बहुत रेगुलर फुटबॉल खेला है, बट कोई गारंटी अभी भी नहीं दे सकता कि वो आगे जाके वो और रेगुलर ही फुटबॉल खेलेगा कि नहीं। अब बात करते हैं aurelien tchouameni की। तो पहली बात तो tchouameni का ये सीजन काफी अप्स एंड डाउन्स का रहा है। Before the World Cup he has played very regularly. In fact जब वो मोनाको में थे he was one of the most used youngsters in Europe. And लेकिन अब पोस्ट वर्ल्ड कप जाके tchouameni को उतना यूज नहीं किया जा रहा है। tchouameni की इंजरी इश्यूज भी बहुत रही हैं and he has been on the bench for a good chunk of the second half of the season, I would go on to say. तो अभी tchouameni की एट्रीब्यूट्स के बारे में पहली बात बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वो काफी सारे एरियाज को बहुत अच्छी तरीके से कवर कर पाता है। He is able to defend vast areas of space. कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा की फैक्टर था of making him Casemiro's replacement. वो एक बहुत ही रिलेंटलेस बॉल विनर थे जो कि you know interception करके या फिर पासेस ब्लॉक करके गेम जीतता था and he was very dominant in the air. He is six foot two inch, ठीक है ना, तो that clearly goes on goes on to show कि एक सेट पीस थ्रेट होंगे या फिर एक सेट पीस टारगेट होंगे फॉर द ऑपोजिशन। एंड एक और बहुत खास बात tchouameni की ये है कि apart from playing as a number 6 वो एक नंबर 8 के रोल पे भी खेल सकते हैं, वो एक बॉक्स टू बॉक्स मिडफील्डर वाले रोल में भी खेल सकते हैं। एंड एक बहुत ही वियर्ड ऑब्सेन स्टेटिस्टिक मैं अगर तुमको बताऊं, ठीक है, तो जब काम सॉरी जब tchouameni बॉक्स टू बॉक्स वाले रोल में खेलते हैं ना, तो he averages a lot of shot creating actions, तो वो बहुत हेल्पफुल करता है मोनाको को। मोनाको में वो ये रोल प्राइमरीली ज्यादा निभाते थे।
अभी काफी ज्यादा सीजन खत्म हो चुका है एंड यहाँ पर सो फार हम ये नोटिस कर पाए कि जब tchouameni बेंच पे होता है तो camavinga पिच पे होता है, और जब tchouameni पिच पे होता है तो camavinga बेंच पे होता है। तो प्रैक्टिकली अगर एक बंदा बैलेंस फिगर आउट करता है ना टीम में तो दूसरा वाला नहीं कर पाता। बट प्रॉब्लम अब यहाँ पर ये आती है कि कार्लो एंचेलोटी मैनेजमेंट को कहीं ना कहीं वो बैलेंस साथ में ड्रॉ करना पड़ेगा टीम के बेनिफिट के लिए। अगर आप एक लॉन्ग टर्म बेसिस पे बात कर रहे हो तो Camavinga Tchouameni need to work together more regularly. अब जहाँ तक बात आती है DOUBLE PIVOT की, तो DOUBLE PIVOT plays to the strengths of the team, ये अक्सर कहा गया है। टोनी Kroos का यहाँ पर एक बहुत बड़ा की फिगर हो सकता है बिकॉज टोनी Kroos ने बायर्न में भी एंड कहीं ना कहीं एट टाइम्स जर्मनी में भी DOUBLE PIVOT खेला है। Playing Tchouameni with Toni Kroos या फिर Camavinga with Toni Kroos in a DOUBLE PIVOT can also help because it can rejuvenate Toni Kroos in physical games, जहाँ पर वो प्ले को डिक्टेट कर सकता है एंड tchouameni अगर उसके साथ खेल रहा है तो Tchouameni can move forward, he can drive and move with the ball forward, जहाँ पर Kroos ऑब्वियसली डीपर पोजीशंस पे रहेगा। अगर camavinga tchouameni की DOUBLE PIVOT की बात करें तो यहाँ पर Camavinga can venture forward and Camavinga can find those passes for his teammates and tchouameni इसको शील्ड करेगा। आई थिंक अब वक्त आ गया है कि मैड्रिड कहीं ना कहीं से एक तरीका ढूंढे जहां पर आप tchouameni और camavinga को उनकी स्ट्रेंथ्स पे यूज कर सको, और उनकी स्ट्रेंथ आती है एक DOUBLE PIVOT में, तो आप उनको उस तरीके से यूज करो। बिकॉज पहली बात तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप Kroos और Modric को बिल्कुल भी मत यूज करो या Kroos और Modric को हटा दो, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा। मैं आपसे बस ये कह रहा हूँ कि यार आपको अब फ्यूचर की प्लान करनी पड़ेगी, आपको फ्यूचर के हिसाब से सोचना पड़ेगा एंड यहाँ पर Tchouameni and Camavinga is the future for you. But anyways यार यही था मेरा आज का video. If you watching till the end, hala Madrid, y nada más, hasta el final, vamos Real.